paneer ki sabji आज की रेसिपी में बनाते हैं बहुत अलग तरीके से। इसमें हम लोग टमाटर का यूज नहीं किए हैं, तभी ये देखने में बहुत सुंदर और खाने में बहुत स्वादिष्ट लगेगा। सबसे पहले 400 ग्राम पनीर को हम लोग स्क्वायर शेप में काट लेंगे। छोटे छोटे पीस बहुत ज़्यादा नहीं करें, थोड़े थोड़े बड़े पीस ही काट लें। जब पनीर पूरा कट हो जाएगा तब कढ़ाई में हम लोग तेल चढ़ाकर उसे गर्म करेंगे। पनीर को थोड़ा सा इसमें डालकर फ्राई कर लेंगे। एक एक करके पनीर डालें। अब हम लोग इसे थोड़ी देर तक फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, हल्का फ्राई होगा तो हम लोग इसे निकाल लेंगे। पनीर पनीर बहुत जल्दी फ्राई हो जाता है, इसीलिए ध्यान रखें कि जैसे ही थोड़ा सा उसका कलर चेंज होगा तब हम लोग निकाल लेंगे। यहाँ पे एक साइड में कलर चेंज हो गया है, हल्का बादामी रंग का हो गया है। दूसरे साइड में चलाकर फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए फ्राई हो गया है, अब हम लोग निकाल लेंगे। बचे हुए पनीर को भी ऐसे ही फ्राई कर लें। इसके बाद इसी इतने ही बचे हुए तेल में हम लोग जीरा और तेज़पत्ता डालकर चटकाएंगे। जब जीरा और तेज़पत्ता चटक जाएगा तब हम लोग दो प्याज काटा हुआ काट कर फ्राई करेंगे। प्याज को थोड़ी देर काट कर फ्राई करें। जब ये इसका कलर चेंज हो जाएगा और बादामी रंग का हो जाएगा तब हम लोग आगे का प्रोसेस करेंगे। paneer ki sabji में हम लोग इसमें अदरक लहसुन पेस्ट और जीरा का पेस्ट डाल देंगे। यहाँ पे मैंने एक चम्मच जीरा और एक लहसुन और अदरक को पीस लिया है एक साथ ही, उसे डालकर हम लोग फ्राई अति भुनेंगे। जब इसका कलर छोड़ने लगेगा तो धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर एक एक चम्मच, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, स्वादानुसार नमक, दो कटा प्याज को हम लोग पीस लिए हैं उसे डालेंगे। भुना हुआ बेसन डालेंगे दो से तीन चम्मच के लगभग। अब हम लोग इसे चलाते हुए भुनेंगे। थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाएगा तब तक हम लोग इसे भूनते रहेंगे। इसमें मैंने दही का भी प्रयोग नहीं किया है, न मक्खन का प्रयोग करूँगी। ऐसे ही थोड़ी देर तक भुने। ये देखने में भी बहुत सुंदर लगेगा ये सब्ज़ी और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगेगा। स्वाद में कोई अंतर नहीं रहेगा अगर इस विधि से बनाएंगे तो। ये देखिए कढ़ाई में तेल छोड़ने लगा है। अब हम लोग पानी डाल लेंगे। यहाँ पर मैंने पानी एक गिलास के लगभग डाला है। उसके बाद चला लेंगे। थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए डाल देते हैं। काश्मीरी लाल मिर्च से कलर आता है अच्छा, ये तीखा नहीं होता है। अब हम लोग चला लेंगे। जब ये फूटने लगेगा थोड़ा सा तब हम लोग इसमें फ्राई किया हुआ पनीर डाल देंगे। पनीर को डालकर चलाएंगे। उसके बाद हम लोग ढक्कन ढककर दो से तीन मिनट तक पका लेंगे।
दो से तीन मिनट होने के बाद ढक्कन हटाएँगे, फिर से चला लेंगे, फिर से दो तीन से तीन मिनट तक पका लेंगे। पनीर की सब्ज़ी बनने में ज़्यादा लेट नहीं लगता है। अगर आपकी सब्ज़ियाँ कटी हो तो आधा घंटा में ये सब्ज़ी बनकर रेडी हो जाएगा। अब हम लोग ढक्कन लगाकर फिर से दो मिनट तक पका लेंगे। दो मिनट हो गए हैं, अब हम लोग हटा लेते हैं। देखिए पनीर का पक गया है सब्ज़ी और इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल लेते हैं। गरम मसाला डालने के बाद थोड़ा सा चला लेंगे। अगर आपके पास धनिया पत्ता है तो डाल दें, नहीं है तो इसे, इसके बिना भी इसमें स्वाद आ जाएगा। ये देखिए पनीर का सब्ज़ी रेडी हो गया है। आप अपने मनपसंद डिश के साथ इसे सर्व करें। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है, बनाना बहुत आसान है, बहुत जल्दी बन कर रेडी हो गया ये सब्ज़ी। Thanks for watching.